आज हम लोग इस वीडियो में Ecosystem, Ecosystem के टाइप्स और Ecosystem के components के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले Ernst Haeckel coined the and describe the term ecology. Ecology को सबसे पहले अर्नेस्ट हेकल ने इस टर्म को क्वाइन किया था और उस Ecology को डिस्क्राइब भी किया था। Term ecology was first authentically use by writer. Writer ने सबसे पहले ऑथेंटिकली Ecology शब्द का यूज किया था। The word ecology derive from Greek word oikos which means house या place where one lives and logos which means study of. इसका मतलब यह है कि Ecology शब्द जो है, Ecology शब्द ग्रीक वर्ड ओइकोस से डिराइव हुआ है, जिसका मतलब होता है हाउस या जहाँ पे हम रहते हैं, एंड लोगोस का मतलब होता है स्टडी ऑफ, मतलब स्टडी ऑफ हाउस Ecology शब्द का मीनिंग होता है। Ecology is the study of interaction among organisms and between organisms and their physical environment such as soil, water, climate, temperature, sunlight and others. Ecology में हम लोग इंटरेक्शन के बारे में पढ़ते हैं कि कैसे किसी भी पर्टिकुलर एरिया में ऑर्गेनिजम्स के बीच में जो इंटरेक्शन होता है, फिर वो ऑर्गेनिज्म साथ ही साथ अपने आसपास के सराउंडिंग्स में जो नॉन लिविंग फैक्टर है, जिसे हम फिजिकल एनवायरनमेंट कहते हैं, जैसे soil, water, climate, temperature, sunlight, इस सब के साथ भी इंटरेक्शन करते हैं। तो इस सारे चीज़ को हम लोग Ecology में स्टडी करते हैं। And ecosystem is a community of different species interacting with one another and their physical environment, abiotic या नॉन लिविंग। इस लाइन को काफ़ी ध्यान से समझिएगा। Ecosystem जो है आ, किसी भी पार्टिकुलर एरिया में जब बहुत सारे डिफरेंट स्पेसीज एक पार्टिकुलर एरिया में जब ग्रुप बना के रहते हैं तो वो उसे कम्युनिटी बोलते हैं, और उस कम्युनिटी में जो स्पेस डिफरेंट स्पेसीज है वो एक दूसरे से इंटरेक्ट करते हैं और फिर साथ साथ वो एक दूसरे से इंटरेक्ट तो करते ही हैं और साथ साथ वो अपने आसपास के सराउंडिंग के साथ भी इंटरेक्शन बना के रखते हैं। जैसे फिजिकल इन्वायरमेंट में आप देख लें कि, कि बहुत सारे नॉन लिविंग फैक्टर है, जैसे soil, water, climate, temperature, sunlight and और भी सारे बहुत सारे नॉन लिविंग फैक्टर है। तो जब हम कम्युनिटी की में जब हम देखेंगे कि बहुत सारे डिफरेंट स्पेसीज रहते हैं, वो डिफरेंट स्पेसीज एक दूसरे से इंटरेक्ट करेंगे और साथ ही साथ अपने आसपास के जो फिजिकल इन्वायरमेंट है, सराउंडिंग्स है, उसके साथ भी इंटरेक्ट करते हैं।
In an ecosystem population of different species interact among themselves and with the physical environment. वही बात है, Ecosystem में जो डिफरेंट स्पेसीज की जो पॉपुलेशन है वह एक दूसरे के साथ इंटरेक्शन करते हैं और फिर साथ ही साथ फिजिकल एनवायरनमेंट के साथ भी इंटरेक्ट करते हैं। तो ये Ecosystem में क्या होता है कि या तो कम्युनिटी ऑफ डिफरेंट स्पेसीज कहिए या पॉपुलेशन ऑफ डिफरेंट स्पेसीज, वो वो सब क्या होता है एक दूसरे से इंटरेक्ट करेंगे और साथ ही साथ जो उसके आसपास के सराउंडिंग्स हैं जहाँ पे फिजिकल एनवायरनमेंट है उसके साथ भी वो इंटरेक्ट करते हैं। Term ecosystem first of all coined by A G Tansley. A G Tansley के द्वारा Ecosystem फर्स्ट बार टर्म को क्वाइन किया गया था। Ecosystem may be large, small या इट मे बी परमानेंट या टेम्पररी। जैसे Ecosystem जो है काफ़ी लार्ज भी हो सकता है, जैसे आप फॉरेस्ट को ले लीजिए, अगर स्मॉल ले रहे हैं तो एक पॉन्ड को आप देख सकते हैं कि काफ़ी छोटा Ecosystem भी है, और परमानेंट भी हो सकते हैं, यानी कि कुछ Ecosystem काफ़ी माने उसमें कोई चेंजेस नहीं होते हैं। जैसे आप ओशियंस ले लीजिए, जैसे मैराइन Ecosystem, तो एक तरह से वो परमानेंट Ecosystem के तौर पे है। और कुछ टेम्पोररी होते हैं, जैसे मैनमेड Ecosystem, जैसे हम किसी जो क्रॉप फील्ड है जो हमने खुद से तैयार करते हैं किसी किसी अलग अलग क्रॉप्स का, और चाहे हम गार्डन बनाते हैं, ये सब एक तरह का टेम्पोररी Ecosystem है। अब हम लोग Types of ecosystem को पढ़ते हैं। Ecosystem दो तरीके का होता है, एक नेचुरल Ecosystem और दूसरा आर्टिफिशियल Ecosystem. नेचुरल Ecosystem जो होता है नेचुरली फंक्शन करता है, वहाँ पे ह्यूमन का कोई भी रोल नहीं होता है, और होता है भी तो बहुत कम रोल होता है। जबकि आर्टिफिशियल Ecosystem जो होता है वह मैनमेड Ecosystem होता है, वहाँ पे उस Ecosystem को ऑपरेट या मेंटेन ह्यूमन के द्वारा ही किया जाता है। तो अब फिर हम नेचुरल Ecosystem की बात करेंगे तो नेचुरल Ecosystem भी वहाँ पर नेचुरल Ecosystem में भी बहुत तरह के Ecosystem होते हैं, जैसे Terrestrial ecosystem, Aquatic ecosystem. तो Terrestrial ecosystem में जैसे बात करेंगे तो जैसे ग्रास लैंड, फॉरेस्ट, डेजर्ट, ये सब Terrestrial ecosystem के एग्जाम्पल है। तो जब हम Terrestrial ecosystem की बात करते हैं तो Terrestrial ecosystem मतलब कि लैंड बेस्ड Ecosystem होता है, यानी कि किसी भी पर्टिकुलर एरिया में वहाँ पे क्या होता है कि बायोटिक बायोटिक जैसे डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स वो अपने आसपास के सराउंडिंग के साथ ये बायोटिक फैक्टर के साथ इंटरेक्ट करते हैं, तो ये Terrestrial ecosystem के अंतर्गत आते हैं। तो ये लैंड बेस्ड Ecosystem है, जैसे grass land, forest and desert.
जब हम एक्वेटिक Ecosystem की बात करते हैं तो इसमें भी अलग अलग तरीके के Ecosystem मिलते हैं। जैसे आप बात करेंगे कि fresh eco fresh water ecosystem और मेराइन Ecosystem. तो फ्रेश वाटर Ecosystem की जब बात करते हैं तो आप देखेंगे कि बहुत जगह जैसे रनिंग फ्रेश वाटर होता है, जैसे रिवर में वाटर रन करते रहता है, ठीक है, तो वहाँ का जो Ecosystem है तो उसको लोटिक Ecosystem बोलते हैं। और जब किसी पॉन्ड या लेक में हम जब देखते हैं कि वहाँ के वाटर जो है स्थिर होता है, वो मूवेबल नहीं होता है, तो उस तरह के Ecosystem को हम लेंटिक Ecosystem बोलते हैं। क्या बोलते हैं? लेंटिक Ecosystem बोलते हैं। तो और हम जो मेराइन Ecosystem है वहाँ पे जैसे हम लोग ओशियन, एस्चुरी, ये सारे चीज़ मेराइन Ecosystem के एग्जाम्पल्स हैं। तो यहाँ पे एक्वेटिक सिस्टम जो है, एक्वेटिक Ecosystem में फ्रेश वाटर Ecosystem और मेराइन Ecosystem है। फ्रेश वाटर Ecosystem में दो तरीके के Ecosystem मिलते हैं, एक लोटिक Ecosystem और दूसरा लेंटिक Ecosystem, ठीक। अब हम आते हैं आर्टिफिशियल Ecosystem में। आर्टिफिशियल Ecosystem जो है मैन मेड Ecosystem होता है, जिसको मेंटेन ह्यूमंस के द्वारा किया जाता है, जैसे क्रॉपलैंड, गार्डन्स या एंड एक्वेरियम। तो आर्टिफिशियल Ecosystem जैसे हम किसी भी पर्टिकुलर क्रॉप्स का जब हम फील्ड में उगाते हैं तो वो जो किसी पर्टिकुलर टाइम के लिए वो एक मैन मेड Ecosystem हो जाता है। या किसी भी प्लांट का गार्डन लगाते हैं तो एक तरह का ह्यूमन के द्वारा बनाया हुआ मैन मेड Ecosystem हुआ। और फिर आप एक्वेरियम भी, जैसे ये एक्वेरियम भी एक प्रकार का मैन मेड Ecosystem ही है। अब हम लोग कंपोनेंट ऑफ Ecosystem को समझते हैं। प्रत्येक Ecosystem जो है दो तरह के कंपोनेंट से बना होता है, Biotic components, दूसरा Abiotic component. Biotic components जो होता है, यहाँ पे Biotic components से मतलब है लिविंग थिंग्स, जैसे प्लांट, एनिमल्स और डिफरेंट टाइप्स के जो माइक्रोब्स होते हैं, ये सारे लिविंग थिंग्स जो है मिलके Biotic components को बनाते हैं, ठीक। और ये Biotic components जो होता है वो नॉन लिविंग थिंग्स, जैसे आप अपने सराउंडिंग्स में जैसे देखेंगे, एनवायरनमेंट में देखेंगे कि वहाँ का सॉइल का सॉइल के देखेंगे तो डिफरेंट टाइप के सॉइल पाए जाते हैं। फिर सनलाइट, वाटर, वहाँ का पीएच कैसा है, वहाँ पे किस प्रकार मिनरल्स मिल रहे हैं, वहाँ का मौसम कैसा है, क्लाइमेट कैसा है, टेम्परेचर, ये सारे फैक्टर जो है ये Abiotic components में आते हैं। तो कितने प्रकार के कंपोनेंट हुए Ecosystem में? दो तरह के, एक Biotic components और दूसरा Abiotic component. Biotic component में सारे लिविंग थिंग्स जो भी हैं, प्लांट, एनिमल्स, माइक्रोब्स, ये सारे आएंगे। Abiotic components में सारे नॉन लिविंग थिंग्स जैसे temperature, soil, sunlight, water, climate, weather, minerals, air, pH and salinity, ये सारे Abiotic components के अंतर्गत आते हैं। अब हम इस डायग्राम से Ecosystem को समझते हैं। हम Ecosystem के बारे में पहले डिस्कस कर चुके हैं। Ecosystem के टाइप्स, Ecosystem के कंपोनेंट के बारे में हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। इस स्लाइड में हम लोग इस बात पर डिस्कस करेंगे कि Ecosystem में आखिर होता क्या है। जब हम लोग अपने चारों तरफ देखते हैं तो डिफरेंट डिफरेंट स्पेसीज दिखाई देते हैं, जैसे प्लांट्स, एनिमल्स, कुछ जो कुछ फंजाई भी दिखाई देते हैं और इन सब के अलावा भी बहुत सारे माइक्रोब्स रहते हैं जो हमारे चारों तरफ इन्वायरमेंट में प्रेजेंट है। तो इन सभी अलग-अलग स्पेसीज के, के जो पॉपुलेशंस हैं, अपना जो पर्टिकुलर जैसे सेम टाइप के ऑर्गेनिज्म मिल के अपना पॉपुलेशन बनाया, जैसे प्लांट्स के सेम टाइप के प्लांट मिल के अपना पॉपुलेशन बनाया, सेम टाइप के एनिमल्स मिल के अपना पॉपुलेशन बनाया, सेम टाइप के माइक्रोब्स मिल के अपना पॉपुलेशन बनाते हैं। और उसके बाद इन सभी लिविंग थिंग्स के बीच में जब इंटरेक्शन होता है तो उसको बायोटिक इंटरेक्शन बोलते हैं। जब डिफरेंट स्पेसीज के पॉपुलेशंस के बीच में इंटरेक्शन हो रहा है तो इसको बायोटिक इंटरेक्शन बोलते हैं। और ये सारे जो, जो स्पेसीज के पॉपुलेशंस हैं ये सभी मिलके एक कम्युनिटी बनाते हैं। कम्युनिटी एक्चुअली होता यह है कि किसी भी पर्टिकुलर एरिया में जो डिफरेंट स्पेसीज हैं वो सभी मिलके एक कम्युनिटी का निर्माण करते हैं। और ये जो कम्युनिटी है इसमें क्या होता है कि एक दूसरे से सारे इंटरेक्ट करते हैं, तो ये जो इंटरेक्शन लिविंग थिंग्स के बीच में हो रहा है तो इसको बायोटिक इंटरेक्शन बोल रहे हैं। तो Ecosystem में हम पहले से हम जानते हैं कि दो कंपोनेंट होता है, बायोटिक कंपोनेंट जिसमें लिविंग थिंग्स के बारे में जा, जानते हैं, और एबायोटिक कंपोनेंट जो जिसमें नॉन लिविंग थिंग्स होते हैं। तो जैसे सेम वैसा ही है यहाँ पे कि Ecosystem के दो पार्ट हैं, जैसे कंपोनेंट है बायोटिक इन्वायरमेंट और एबायोटिक इन्वायरमेंट। बायोटिक में सभी लिविंग थिंग्स आ गए, जैसे यहाँ पे हम सभी लिविंग थिंग्स के बारे में डिस्कस किए हैं। और जब एबायोटिक इन्वायरमेंट की बात करते हैं, फिजिकल इन्वायरमेंट की बात करते हैं, या कहें कि नॉन लिविंग थिंग्स की बात करते हैं एबायोटिक इन्वायरमेंट में, तो बहुत सारे फैक्टर है। जैसे आप इसमें देखें बहुत सारे फैक्टर है, जैसे temperature, soil, sunlight, water, climate, weather, minerals, air, pH, salinity, ये सारे एबायोटिक इन्वायरमेंट है। तो ये एबायोटिक इन्वायरमेंट और बायोटिक इन्वायरमेंट जिसमें लिविंग थिंग्स है और एबायोटिक जिसमें नॉन लिविंग थिंग्स है, इन दोनों के बीच में इंटरेक्शन होता है। तो ये सारे जो है इंटरेक्शन एक पर्टिकुलर एक Ecosystem में होता है और ये, ये हर Ecosystem में ये ऐसा इंटरेक्शन पाया जाता है कि लिविंग और नॉन लिविंग थिंग्स के बीच में इंटरेक्शन हो। और इसी के स्टडी को जो इंटरेक्शन बिटवीन जो बायोटिक और एबायोटिक इन्वायरमेंट के बीच में जो इंटरेक्शन हो रहा है, इसी के स्टडी को हम लोग Ecology बोलते हैं।